हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, जब Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Infibeam एवेन्यूज लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो काफी अच्छा खासा जंप देखने को मिला है, डाउनफॉल भी इसमें देखने को मिला है, एक बेहतरीन कंडीशन में यहाँ पर मौजूद है। रिकॉर्ड डेट पे रिकॉर्ड टूटने के काफी चांसेस हैं। क्या रिकॉर्ड डेट है, बोनस ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, रिकॉर्ड डेट क्या है, पूरा डिस्कशन इस, इस वीडियो के थ्रू करेंगे। एंड अपार्ट फ्रॉम जो कि काफी सारी न्यूज जो कि मार्केट में आ रही है Infibeam एवेन्यूज को लेके, वो क्या है। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें तैंतालीस रुपये तीस पैसे इसका आज का हाई है, लो की बात करें इकतालीस रुपये साठ पैसे इसका आज का लो है। अगर बावन हाई की बात करें अट्ठावन रुपये चालीस पैसे इसका बावन हाई है, लो की बात करें छत्तीस रुपये पचास पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि सवा सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था और अभी एट प्रेजेंट बयालीस तैंतालीस रुपए के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मौजूद है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है काफी बेहतरीन वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, करीब करीब यहाँ पर सवा करोड़ क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है एनएससी पे। बीएसई की बात करें तो यहाँ पर भी करीब करीब साढ़े चार लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अगर बात करें शॉर्ट एनालिसिस की तो आठ स्ट्रेंथ है, पांच वीकनेस है, एक अपॉर्चुनिटीज है, तीन थ्रेट नजर आ रहे हैं। फेस वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर एक रुपये इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। मार्केट कैप की बात करें पांच हजार छह सौ इक्यासी करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो यहाँ पर साढ़े चार लाख क्वांटिटी के क्वांटिटी के आसपास जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें आज की तो यहाँ पर आज जो है इवन अच्छी खासी बाइंग हो रही है। कल की बात करें, कल भी एक अच्छी खासी बाइंग हो रही थी, दो दिन से लगातार ग्रीन कैंडल आ रही है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें इसके सेंटीमेंट की तो सेंटीमेंट इसका फिफ्टी परसेंट बाय का, twenty five percent sell and twenty five percent hold करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड गाइज ऑफ कोर्स मैंने पहले भी बताया था एक चीज कि यहाँ पर शॉर्ट टर्म में भी आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं Infibeam एवेन्यू की बात करें, क्योंकि जो प्राइस अभी एट प्रेजेंट है इस प्राइस प्राइस लेवल के आसपास मैंने खरीदने को बोला था। एंड चालीस रुपए से नीचे तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, आप मिस कर चुके हैं, जिसको मैंने काफी टाइम बोला है गाइस। चालीस रुपए से नीचे मिले तो ऑफकोर्स शॉर्ट टर्म में आप एक अच्छा खासा बेहतरीन प्रॉफिट कमा सकते हैं Infibeam एवेन्यू में, क्योंकि यहाँ पर टारगेट सेट करके चल सकते हैं सैंतालीस अड़तालीस रुपए के आसपास एंड यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं करीब करीब चालीस रुपए के आसपास। तो जो छह से सात रुपए के आसपास जो इवन जो डिफरेंशियल है पर शेयर वो आप कमा सकते हैं। तो गाइज ऑफ कोर्स आप अगर एक लाख क्वांटिटी लेते हैं या फिर आप करीब अगर बात करें बीस हजार क्वांटिटी, दस हजार क्वांटिटी लेते हैं तो सीधा सीधा अगर सात रुपए का डिफरेंस आता है तो सत्तर हजार रुपये आप जो कि कुछ टाइम में ही कमा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम यहाँ पर सैंतालीस अड़तालीस रुपए के आसपास देखा गया है Infibeam Avenue को। एंड नो डाउट कि इसका जो फाइनेंशियल है वो भी काफ़ी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग है। एंड न्यूज़ की बात करें वो भी अच्छी खासी यहाँ पर मार्केट में आ रही है। तो यहाँ पर अगर इसके फाइनेंशियल की बात करें तो फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो फाइनेंशियल को देखें तो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो रेवेन्यू में एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। दिसंबर 2021 में तीन सौ सत्तानवे करोड़ का रेवेन्यू शो किया है। And of course guys year on year हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर भी एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट में भी 20 करोड़ का प्रॉफिट अर्न किया है दिसंबर 2021 में। ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, एक बेहतरीन प्रॉफिट यहाँ पर जंप हुआ है। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर इवन जो कि ईयर ऑन ईयर डाउनफॉल देखने को मिला है, बट अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो एक अच्छा खासा जंप यहाँ पर भी देखने को मिला है। अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो जो प्रमोटर होल्डिंग है इकतीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट के साथ बनी हुई है दो क्वार्टर से। बट एक चीज यहाँ पर नोटिस करने को मिलेगी कि हर दो क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को डिक्रीज कर रहा है। तो इस क्वार्टर क्या इस क्वार्टर भी होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। एंड अगर बात करें यहाँ पर देख सकते हैं कि बत्तीस पॉइंट उनतीस परसेंट के साथ जो होल्डिंग दिसंबर 2020 में थी, उसके बाद इकतीस पॉइंट नाइन परसेंट जो कि अगले क्वार्टर भी सेम रही है, उसके बाद दो क्वार्टर के बाद यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड अगर बात करें एफआईआई की, एफआईआई की होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है दिसंबर क्वार्टर में। एंड अगर बात करें डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की तो यहाँ पर होल्डिंग को तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल किया हुआ है पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के साथ। पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। नो डाउट एक अच्छा साइन है, क्योंकि जितनी पब्लिक होल्डिंग, जितनी हम जैसे लोगों की होल्डिंग कम होगी, चांसेस शेयर प्राइस के काफी हाई होते हैं कि वो ऊपर जाए। एंड अगर बात करें अदर्स की तो अदर्स की एंट्री यहाँ पर जो कि ऑफकोर्स काफी टाइम पहले ही हो चुकी है, पॉइंट फोर टू परसेंट के साथ बिल्कुल स्टेबल है लास्ट चार क्वार्टर से। एंड म्यूचुअल फंड की बात करें तो होल्डिंग तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है। एंड अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो यहाँ पर होल्डिंग को पॉइंट फोर सिक्स परसेंट के साथ इंक्रीज किया गया है। अब बात करते हैं इसके न्यूज की, तो गाइज एक न्यूज तो ये है कि Infibeam Avenue लिमिटेड जिसने अलॉट किए हैं इकसठ लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह शेयर ऑन प्रेफरेंशियल बेसिस पे अलॉट किए हैं। काफी बड़ी न्यूज है, एक मार्च को ये न्यूज आई थी, काफी बेहतरीन न्यूज है। इवन यहाँ पर जो कि शेयर अलॉटमेंट और वो सारी चीजें भी की जा रही है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि और न्यूज की, तो यहाँ पर Infibeam एक्वायर यूवीआई के technologies for rupees seventy five C R. So guys यहाँ पर पिचहत्तर करोड़ में जो कि यूवीआई के टेक्नोलॉजीज को जो कि एक्वायर किया है Infibeam Avenue द्वारा। एक मैंने आप तक पहुंचाई है Infibeam Avenue की, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर क्लिक करके वो सारी वीडियो देख सकते हैं। एंड अगर बात करें अगली न्यूज की, तो यहाँ पर ये न्यूज है कि Infibeam Avenue foray into fintech startup management. So guys यहाँ पर ऑफ कोर्स जो कि पहले भी मैंने इवन बताया है एक, एक वीडियो के थ्रू, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें नेक्स्ट की, तो यहाँ पर जो ये नेक्स्ट ये है Infibeam एवेन्यू जो कि Q3 का रिजल्ट इतना बेहतरीन रहा है, काफी बेहतरीन, एक बेहतरीन जंप यहाँ पर देखने को मिला है। तो गाइज ऑफ कोर्स फाइनेंशियल काफी होल्डर को। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें इसके टारगेट की, तो गाइज यहाँ पर के आर चौकसी ने यहाँ पर टारगेट सेट किया है 86 रुपीस का। एंड जिस तरीके की जो सिचुएशन है, जो न्यूज है, उनको देखते हुए लगता है कि ये ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाला है। नो डाउट कि एक बेहतरीन कंडीशन में ऑलरेडी Infibeam Avenue आ चुका है। अब बात करते हैं इसकी जो कि न्यूज की, जो लेटेस्ट जो लेटेस्ट न्यूज क्या आई है। तो गाइज एक तो ये है कि ये कॉन्फ्रेंस का ऑलरेडी लिंक जा चुका है, जो भी इसके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है यहाँ पर कॉन्फ्रेंस होनी है, जो भी एनालिस्ट इंस्टीट्यूशंस जो भी इनके इन्वेस्टर्स हैं उनकी कॉन्फ्रेंस होनी है, उसमें क्या डिसाइड होना है वो सारी चीज़ें ऑफ कोर्स कॉन्फ्रेंस के बाद ही पता चलेंगी। 7 मार्च को ये लेटर दिया गया है बीएसई और एनएसई को। इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि इसकी जो रिकॉर्ड डेट है वो 15 मार्च जो कि इसकी डिसाइड की गई है रिकॉर्ड डेट, जो एक इक्विटी शेयर के बदले एक इक्विटी शेयर मिलेगा। वन रेशियो वन का ऑलरेडी जो कि डिसाइड किया जा चुका है बोनस, जो कि जो भी एलिजिबल जिसके पास भी 15 मार्च तक ये शेयर होंगे जो Infibeam Avenue के, उसके शेयर डबल हो जाएंगे, उसके पोर्टफोलियो में वो शेयर डबल हो जाएंगे, वो एलिजिबल होगा शेयर के लिए। ऑफ कोर्स गाइस काफ़ी सारे कमेंट मैंने मेरे पास आए हैं कि सर ये आ, मेरे को बोनस शेयर कब मिलेंगे, तो वो सारी चीज़ें ऑलरेडी डिसाइड हो चुकी हैं कि जब 15 मार्च तक आपके पास ये आपके पोर्टफोलियो में होंगे आपके शेयर, तो गाइज ऑफ कोर्स आप एलिजिबल होंगे, आपके शेयर डबल हो जाएंगे और उसमें कुछ आपको करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो गाइज ऑफ कोर्स आप 15 तारीख तक यहाँ पर बने रहना, मेरे हिसाब से बने रहना चाहिए, एक बेहतर देगा। So thanks a lot for watching this watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.